ओके हे ओल राइट एंड वेलकम तो अल इन टुडेइज देहिंदू न्यूजपेपर डिसकेशन आज है 10th of February 2023 तो आज के न्यूजपेपर अनलेसेस में कौन-कौन सी चीज़ें दी गई हैं हम पेजवाई डिसकेशन करेंगे और हम सिर्फ पूरे न्यूजपेपर को UPSC Point of View स प्लस स्टेट PCS के बेसेस पर पढ़ेंगे जिसमें हम प्रिलिम्स और मेंस दोनों को कवर करेंगे डेली का एक न्यूजपेपर आपका कवर हो जाएगा साथी साथ आप एक मंतली मैगजिन करेंट अफियर की कोई भी इंस्टूट की पढ़ सकते हैं प्लस एक न्यूजपे पर बांकि इसमें करेंट अफियर फ्री में आपको मिलता है टैली ग्राम चैनल पर तो विदाउट मुविंग फर्दर सबसेपहले मां आपको बता दूँ कहां से आपको फ्री जो नोट्स हैं वो मिलेंगे आपको सबसे पहले करना है टैली अप्लिकेशन डाउनलोड यहां पर लिखाया है सब्सक्राइब करना है पंकज बोरा ऑफिशल जैसा लिखाया है वैसा ही आपको टाइप करना है और यहां हर दिन के 9th 10th 8th Feb सबके डेट वाइस क्या मिल जाते हैं आपको नोट से मिल जाते हैं देखिए 10th Feb the Hindu newspaper with page wise notes आपको मिल जाते हैं आपको YouTube में अगर कभी यह वीडियो नहीं मिलती है तो Hindu analysis by पंकज बोरा ऐसा YouTube पर सार्च करना है तो टॉप टॉप में यह वीडियो यह चैनल आपको शो करने लगेगा और सभी नोट से आपको यहां पर मिल जाते हैं साथी साथ बहुत दूसरे हमारे पेट फ्लेंस भी होते हैं जिसमें NCRT है आंसर राइटिंग राइट विद अस ग्रूप है हमारा आप इसको भी जॉइन कर सकते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा न्यूजपेपर अनलेस सबसे पहले देखे पीमोदी थस्टे को राज्यसभा में एड्रस कर रहे थे और मोशन ऑफ ठैंक्स टू प्रसिडेंट फॉर हर एड्रस पाजिन राज्यसभाब आपोजिशन के रही है कि इनकी पार्टी यह चल रही है हलाकि यह पॉलिटिकल है य मैं यहाँ पर से एक यूपीएस्स का TOPIC देना चाहूंगा जिसे कहते हैं जिसे क्या कहते हैं मोशन और टेंग्स अब कि फाइनेंशल एर end होने वाला है नया financial year भी देखो बजट पास हो गया है एकॉनमिक सर्वे पास हो गया है बट यूप्येस में टॉपिक होता है इस पूरे न्यूज से मोशन आप थैंक्स क्या आपको यहां पर कुछ देखना है यहां पर नहीं यहां पर सिर्फ speech दी गई ठीक है अपोजिशन क्या कह रहा है allegation लगा रहा है तो यहां पर speech बताई है कि मैं अकेला कितनों पर भारी पढ़े रहा हूं तो यहां पर ऐसी चीज़ें बोली गई बट हमें यहां पर से extract करना है what is motion of thanks motion of thanks हम यहां करेंगे पंकर बुरा ओफिशल और एक बार आपने यह notes कर लिए तो search box में फिर motion of thanks डालेंगे तो आपको यही notes मिलेंगे तो यह आपका google के तरह भी काम करता है motion of thanks UPSC quality GS paper 2 का हम बारे में बात कर रहें कि actual में motion of thanks होता क्या है कौन से article के अंदर आता है और आप से UPSC में क्या पूछा जा सकता है देखिए जनरली article 87 यह करता है कि राश्ट्रुपती जी एक special address देंगे मतलब राश्ट्रुपती जी लास्ट में कुछ आदे घंट की speech देंगे यह मान के चलो the article provides that at the commencement of the first session after each general election to the house of people and at the commencement of first session of each year देखो हर वर्स के पहले session में राश्ट्रपती जी आएंगे ठीक है और हर एक general election अब देखो general election 2024 में होने वाले हैं ठीक है 2019 में होए थे उससे पहले तो उसके भी पहले session में राश्ट्रपती जी आते हैं address करते हैं parliament को ठीक है and inform parliament of the causes of its someone क्यों लोगसबा राश्ट्रपती जी ने क्यों बुलाया है यह बताते हैं even सरकार के बारे में बताते हैं कि कैसी चल रही है यह सब चीजें भी होती है और इस address को एक special address बोला जाता है this address has to be both passes by sml together ठीक है और यह याद रखना यह motion of thanks को लोगसबा और राजी सबाने दोनों ने पास्क होना चाहिए तब ही आगे बढ़ता है नहीं तो सरकार भी गीर सकती है हाला कि इतना टफ नहीं है बड़ लोगसबा और राजी सबा अब majority में तो वह कड़ती है क्योंकि हर एक general election के बाद कोई भी जो पार्टी में तो पास होना ही होना है तो आर्टिकल 87 राष्ट्रपती जी देखते हैं आते हैं दोनों हावस इसको बलाते हैं दोनों हावस इसको पास करना पड़ता है motion of thanks और राष्ट्रपती जी बताते हैं इस edible oil tank in अंदरप्रदेश factory होता क्या है सबसे पहले मैं आप लोगों को यही बता देता हूँ देखो काकी नाड़ा कहा है काकी नाड़ा अंदरप्रदेश में है काकी नाड़ा कहा है अंदरप्रदेश में है यह एक port भी है अब यहाँ पर एक port भी है बंदरगा भी है तो यहा होता बहुत सिंपल है कि यहां पर से एडिबल ओयल का जो यह टैंक था लोगों ने मैनवली जाकर इसमें सफाई करनी सुरू करती ठीक है तो साथ जो काम करने वाले लोग है एस फिक्सियेशन यानि की इसको दूसरे सब्दों मैं आप बोलोगे सफोकेशन दम घुटना इससे होता है ड्यूरिंग दा मूव रिमूबल ओफ स्लस फ्रॉम एडिबल ओयल टैंक एडिबल ओयल टैंक जो खाने वाला बतेल होता उसकी रिफाइनरी इसको साप करने के चकर मैं आंदर प्रदेश में साथ लोग मारे जाते हैं अब यहां पर सबसे बड़ी बात आती है कि किसकी रिस्पॉंसिपलिटी है क्या सरकार की है क्या यहां पर यह ओनर की है काकिनाड़ जिले में यह चल रहा है चीक है यह चला कहां अमबती सुबन्ना एंड को ओयल मिल एट जी राम जी पेटा विलेज इस गाउं में यह चला साथ लोग मारे गए अब चली यह इंसिडेंट आपको बहुत दुखत लग रहा है बट इसके पीछे का सॉलुशन क्या है अगर आप काकिनाड़ा जिले में होते हैं अभी डिस्टिक मजेस्ट्रेट के बाए यह रिपोर्ट जाएगी तो वो क्या करना चाहेगा सबसे पहले अगर दो तीन अगर सॉलुशन आपको देने हो तो मैं कहूंगा हर छे मैने में ली जाते हैं तो आएटी वाले बहुत सारी ऐसी मशीन हैं जिसमें जो मसीन से चीज़ें की जारी हैं ठीक है मसीन से चीज़ें की जारी है तो ट्राई ये करना चाहिए एक प्राविजन ये निकालना चाहिए कि मसीन के द्वारा कोई भी अगर टैंक हो तो मसीन के द्वारा क्या करना चाहिए साफ करना चाहिए राइट तो दो हमारी ये न्यूज है एक motion of thanks मैंने करा दिया एक asphyxiation करा दिया जिसे suffocation कहते हैं राइट ये नहीं करना और देखो पहली पेज किया कर अब न्यूज देखो हिंदू न्यूज पिपर देखो कब से चल रहा है चल कब से रह है बांकी देखो ये अड़िटाइज में तो समझ रहे हो आपको एक घंटा नहीं लगाना तो पहली पेज की न्यूज अगर यह तो दूसरी पेज में क्या होगी देखो इस नूपेंग फाइनेंस पुलिस ये बेबी को किड्नैप किया तो आपको कोई भी ऐसी न्यूज न आपके हिंदू न्यूज पेपर में एक-डो ही काम क्या हो रहे हैं तोड़ा सा अब आपको पैटन बदलना पड़ेगा तैयारी की जो आपकी अप्रोच है वो बदलनी पड़ेगी साथ हम फॉन गार्डेंस भी देते हैं एयरली प्लैन हमारा चलता है जिसमें हम फॉन गार सबसे पहले तो चैनल को ही सबस्क्राइब कर लेना है साथी साथ 750-513-4891 इस नमबर पर आप वर्टसेप कर सकते हैं कॉल कर सकते हैं और अपने सीट रिजिस्टर करवा सकते हैं साथी साथ अपने दोजरते इस प्लैन के बारे में भी हमसे पूछ सकते हैं चलिए हमारे काम का एक चीज है कि जो स्मॉल सेटलाइट लाउंच वैकिल है जो कि इस रो ने किया अभी इस रो ने तीन सेटलाइट भेजी एक तो इस रो ने खुद की भेजी अर्थ आपजर्वेशन सेटलाइट ठीक है अर्थ EOS का मतलब यह होता है अर्थ आपजर्वेशन सेटलाइट मतलब इसमें क्या होता है न कि सेटलाइट देखी जाती है सेटलाइट मतलब देखती है कि यहाँ पूरे अर्थ को अबजर्व करती है इससे क्या क्या पता चल जा सकता है जो मेटरोलोजीकल चीज़े हैं वेदर वाली चीज़ें वो पता चल सकती हैं कहीं पर भी पूरे अर्थ को यह अब्जर्व कर रहा है तो कहां सुनामी आ रही है कहां बाड़ा रही है यह सब चीज़ें बता सकता है फिर एक यूएस बेज एंट्रिस जैनस फरस्ट को भी भेजा जो कि अच्छी बात है और च क्या अंध्रा राइट आपको कुछ और करना है इसी के बारे में वह डिटेल दी गई है हाना कि यह इतनी ज्यादा इंपोर्टेंट नहीं है अर्थ ऑब्जर्वेशन सेटलाइट जीरो सेवन एक सबच एक सब्सक्राइब तीन किलो कि थी और इसको इस रो नहीं बनाया था जनरली इसमें छोटी-छोटी माइक्रो सेटलाइट भी जूड़ी हुई है इट वूड डिजाइन डेपलाबे माइक्रो सेटलाइट अकुमेडेटिंग न्यू टेक्नलोजी पिलोड इन क्यूक न्यू एक्सपरिमेंट इंक्लूड एमम वेब हुमेडिटी साउंडर क्या- लॉच्छ वएक इक उताब पी आसल् वी पॉलर सेटलाइट लॉच्छ वैकी यह जनरली पॉलस में यह सटलाइट भ्यजिज़ाएगी पी एसल्वी हाई अर्थ और्विट्ट में बेजने के काम आती है जो से झाल भी होती है लो और वित मैं बेजने के लिए काम आती है और उनका वेड भी काम होता है जैसे 156 किलो ये सब पर उसमां भारी होगा तो ये 450 किलूंकि WIL मिटरlier और्विट में यह चल रहा चलिए आप बात करते हैं एडिटोरियल्स की सब से पहला एडिटोरियल अपना है पार हनेटरि में पारे में कंटि ही की टी कि कि रिजर्ब इंडिया की जो मॉनेटरी पॉलिसी कमिटी है उसने क्या किया है जो लेंडिंग रेट हैं वो बढ़ा दिये हैं लेंडिंग रेट बढ़ाने से 25 बेसिस पॉइंट से होगा क्या कि जब आप कोई भी लोन लेने जाएगा ना उसको महंगा लगेगा कि पहले अगर 6% देना था तो अब आपको 27% देना है अब इससे होता क्या है कभी भी लेंडिंग रेट बनाने से उसका एक ही मेजर एम होता है कि इंफलेशन को कंट्रोल करना किसको कंट्रोल करना इंफलेशन को कंट्रोल करना ही कहलाता है लेंडिंग रेट को बढ़ाना अब ये सारे डिसिजन कौन लेती है monetary policy committee ये कल भी मैंने discuss किया था ये भी हम start करेंगे monetary policy monetary policy committee का ये भी एक वो रहता है कि इनको महंगाई 2 से देखो 4 plus minus 2 इसमें रखनी है यानि कि कम से कम महंगाई 2% होनी चाहिए जादी से ज्यादा 6% हो उससे ज्यादा ना हो ठीक है तो ये monetary policy committee होती है तो इस बार फॉर की मैजूरिटी से 6 मेंबर होते हैं तीन आर्बियाई के होंगे तीन सरकार क्योंगे इनकी मैजूरिटी से डिसीजन लिया जाता है तो डिसीजन कल ही लिया गया क्या कि पच्चीज बेसिस पॉइंट तक बढ़ा दो अब इससे क्या होगा कि अगर 6% आपको ब्याज़ देना है तो अगर मैं सपोच बैंक गया मैं कहूंगा कि मुझे गारी के लिए लोनगे चीह तो वो कहेंगे 6 नहीं अब है आठपर श्रम वाले खुद आपने गारी के प्राइस मिंगे कम कर देंगे राइट चाईख है तो यहांपर जा रह चीज़ा रही है हमारा काम है इस चीज़ को पढ़ना मौनेटरी पालेसी कमीटी तो और Reserve Bank of India इन दोनों के बारे में छोटी से फैक्ट जान लेते हैं ऊप हैं कि एक उपी में 1935 को सब्सक्राइब है रिजर बैंक ऑफ इंडिया एक्ट 1934 अब होता क्या है कि रिजर बैंक ऑफ इंडिया को आफिस हुआ करता था पहले कैलकत्ता मैं प्रमेंटली वह मुंबई में सिप्ट हो गया 1937 में और सबसे पहले यह प्राइवेटली ओंड हुआ करता था 1945 में इसको nationalize किया गया मतलब सरकार के हाथों में डाल दिया गया अब में रिपोर्ट पबिश्वर्ट से लीट बूंगा मैं बताओंगा फ्रलेंस प्रिसक लिए कुछ फैक्ट कौन सा फाइनेज़ इस्टेबिटी रिपोर्ड मोनेट्री पॉलिसी रिपोर्ट रिपोर्ट क्या होती एग vibrant it was created in 2016 और monetary policy committee का पूरा रोल क्या रहता है इसको जो महंगाई का target है 4 plus minus 2 tolerance पर देखना पड़ता है monetary policy committee में आपके होते हैं 6 member जिसमें से होते हैं गौर्मर, RBI, ex-official chairman और 3 member क्या होते हैं सरकार के होते हैं वाई होप आपने ये वाला article कर लिया चलिए next article के बारे में पढ़ते हैं ये है US based हाला कि हमें ये नहीं करना Biden ने कल speech दी बहुततर मिनट की और इन्होंने कौन-कौन से मुद्दे सामने लाए कि low employment कम बेरोजगारी चल रही है inflation महंगाई को कम करना repeated the calls for taxing the super rich और बार बार उन्होंने ये बोला कि जो बहुत ज़्यादा अमीर है उनमें ज़्यादा टेक्स हम करेंगे social security को cut नहीं करेंगे जो लोगों को स्वास्त सुवधाय मिलती हैं उनको हम easily दे देंगे राइट ये चीज़े उन्होंने बोली साथ ही साथ उन्होंने ये भी बोला अपनी speech में कि यूकरेन और रश्या के बीच में जो चल रहा है वार उसमें जो है globally level पर pressure है ये सब चीज़े उन्होंने बोली है बट उन्होंने बोला है कि सबसे पहले हम अपनी country को देखेंगे और उसके बाद दूसरी चीज़े देखेंगे तो यहाँ पर ये पूरा आर्टिकल हमारे काम का है ही नहीं कि कोई भी आर्टिकल आपने देखा होगा कि वो उस पर नहीं पूछेगा regional चीज़ों में ठीक है unemployment finance minister ने budget में mentioning नहीं किया कि कितना है हलाकि ये एक बंदे के viewpoint पर है पूरा आर्टिकल आपके काम का नहीं है कि एक बंदा ही सोच रहा है कि हाँ ये ये हो सकता है ये ये हो सकता है factual detail बहुत कम दी गई है तो हम इसको नहीं करेंगे बढ़ ये आर्टिकल करेंगे हम जो है इंडिया और फ्रांस के बीच में कभी भी इंडिया और फ्रांस के बारे में एक relation के बारे में question पूछा जाता है suppose international relation में UPSC GS3 में GS2 में international relation पूछ दिया जाए तो आप क्या करोगे उसमें आप क्या करोगे देखे बहुत simple है point wise मैंने बनाए है जितने भी point highlighted है उनके basis पर पढ़ सकते हो सबसे पहना देखो आप कहोगे इंडिया और फ्रांस की जो strategic partnership थी उसको 25 साल हो गए है और जो हमने 1998 में sign की थी एक तो ये बोल दोगे पहला point चलो दूसरा point क्या बोलोगे France इंडिया का major trading partner बन रहा है और इग्यारवान largest foreign investor भी France ही है ठीक है दो point तीसरा point क्या है defense partner भी France बन रहा है उसके साथ साथ second largest defense supplier भी 2017-2021 तक फ्रांस बना साथी साथ जो आपने INS विकरांत में जो scorpion देखी जो पंडुब भी बनाई जारी है वो भी French के support से ही बनाई जारी है ये agreement 2005 से चल रहा है साथी साथ हम चौथा point ठीक है हम इंडिया और फ्रांस के साथ इंडिया और फ्रांस military exercises भी करते हैं जिसमें वरुण exercise है नेभी वाली गरुण है एरफोर सकती है आर्मी और ये तीनों ही exercise defense ये exercise हम क्या करते हैं फ्रांस के साथ करते हैं तो चार point ठीक है पांचवा point क्या है फ्रांस पहली ऐसी country थी जिसने इंडिया के साथ civil nuclear deal साइन करी शिक्स्थ पॉइंट सेवन्थ पॉइंट फ्रांस से ने इंडिया को permanent member बनने का जोड़ दिया United Nation की security council में और energy group में साथी साथ नई दिल्ली और फ्रांस से ने joint effort डाले और international solar alliance 2015 में खोला Mr. Modi ने और फ्रांस के PM ने राइट प्रसेडेंट ने Emmanuel Macron उसके बाद high level इंडिया और फ्रांस की political dialogue भी चलते हैं defense में, more time में, counter terrorism में तो मैंने कम से कम यहाँ पर आपको 8 से 9 point बता दी हैं और पूरा article EC पर बेज़ड है बस आपको ये point extract करने है ठीक है, कौन-कौन से point हैं ये मैं बार-बार revise नहीं करूँगा आप back end में जाके वीडियो को क्या कर सकते हैं प्लेपॉस दुबारा कर सकते हैं ठीक है, opinion काम का नहीं है Russia-China war चल रहा है इस पर आपको नहीं है मल्यालम movie क्यों theoretical audience को अट्रेक नहीं गरपारी उसके बारे में है कोई काम की news नहीं है ये काम की news है अभी Supreme Court के Collegium system ने पांच नए Chief Justice को पांच नए Chief Justice का नाम High Court के judge के लिए appointment करने की बात की गई ठीक है अब High Court कौन कौन से है वो कलकत्ता अलाबाद 36 गड़ गुजरात मनीपूर ये सब Collegium system के अभी major head है डी वाई चंद्रचूर जी जो की पचासवे मोखिन आयदीस है Chief Justice आफ इंडिया है साथी साथ उनके संजे किशन कॉल की एम जोसफ ये सब भी है Collegium ने प्रपोस किया TS Siv Sivaghanam as the Chief Justice of the Calcutta High Court अब बात होती है कि इनको कलकत्ता High Court का Chief Justice बनाया जा रहा है तो ये सब चीज़ें कॉन कर रहा है Collegium system इससे पहले Victoria Gauri के बारे में बताये गया है कि उनके BJP के से connection थे इवन उन्होंने Minorities के basis पर Hate Speech भी थी थी फिर भी उनको क्यों बनाया जा रहा है अब है और वो advocate थी तो कलकत्ता का जज़ बना दिया गया तो सुप्रिम कोट का Collegium क्या है ये discuss कर लेते है What is Collegium system UPSC Quality GS Paper 2 में Collegium एक ऐसा system है जिसमें जो appointment, elevation, judges की lawyers को सुप्रिम कोट और transfer of high court के judges को किया जाता है तो इसमें 5 लोगों का group है एक Chief Justice of India D.Y. चंद्रचूंड जी और 4 सुप्रिम कोट के senior most judges ये क्या करते है नाम सुझाते है सरकार को और सरकार उनको appoint करती है वो जो नाम सुझाए गए है कितना binding हो सकता है जब Collegium system दुबारा वो नाम सुझा दे के इंद्र सरकार को तो second time में वो binding रहते है ठीक है कि सरकार को मानना ही पड़ेगा कैसे काम करता है बहुत simple है कुछ list बनाई Supreme Court ने और दे दी सरकार को सरकार ने माना तो ठीक है नहीं तो सरकार कहती है दुबारा नाम दो दुबारा अगर नाम देती है तो सरकार को मानना ही पड़ता है बट time period नहीं बताया गया है कि सरकार कब तक accept उसको कर सकती है बट Collegium system भी हमने कर लिया उसके बाद कौन सी न्यूज आपके काम की है ये सब political न्यूज है देखो कोई भी आपकी न्यूज काम की नहीं है अदानी गुरूप वाला चला था 24 जन्वरी को हिंडन बर्ग रिपोर्ट आती है बोला जाता है कि यार अदानी गुरूप ने तो अगर भारत रशिया से तेल खरीदना जारी भी करता रहे तो हम उस पर सेंक्षन नहीं लगाएंगे ऐसा बोला गया है सोचो सबसे पहले इंडिया पर सेंक्षन लगाने की बात कर रहा था कौन अमेरिका कि अगर वो रशिया से इरान से तेल खरीदता है तो आप पर सेंक्षन लगाएंगे हमारे राश्ट्रपती यानि की United States of America के राश्ट्रपती किस पर? इंडिया पर सेंक्षन लगाएंगे ये USA का अपना कानून है कि जो भी देश उनके राइवल रशिया से, इरान से, नौर्थ कोरिया से कोई भी संपर्क बनाएगा तो उसका जो भी देश संपर्क बना रहा है उस पर क्या है? चार्जिस लगाए जाएंगे बट अभी टॉफ ओफ ओफिशियल्स क्या कह रहे हैं? सीनियर ओफिशियल्स की US will not sanction India for buying Russian oil सोच रहे हो कि इंडिया की कितनी ज़्यादा क्यों कि आजा रहा है कि यहाँ पर है कि मेंगरूब के पेड़ मेंगरूब के पेड़ क्या करते हैं? अगर बार आती है, कुछ भी आती है अगर इंडियान Oceans tsunami 2004 आपको याद है तो उसमें मेंगरूब के जो पेड़ थे उन्होंने बहुत हद तक destruction को कम किया मैंगरूप के पेल को बचाने के लिए टनल नीचे से टनल खो दी जा रही है और वहाँ से बुलर ट्रेन का प्रोजेक्ट पास किया जा रहा था जो कि 100 करोड का था अब उसकी कॉस्ट 10,000 करोड हो गई अगर ऐसा किया जाता है तो चीक है और ऐसा क्योंकि जाता है क्योंकि मैंगरूप को भी बचाना है वर्ल्ड के बारे में बात करते हैं United States of America ने कहा कि जो चाइना ने USA के Air Space में Ballon फोड़ा था वो एक Spy है और कहीं न कहीं चाइना के Military हैं Surveillance कर रहे हैं चाइना ने डिकलाइन किया US call after its Ballon was down Syria और Turkey 20,000 लोग मारेंगे सोचो इतना बड़ा आर्थ क्योंकि आया चीक है बिजनस की है आदानी के Stock L.I.C. के चेर्मन मिलने वाले हैं फिर हम डिसकस करेंगे Sports में Formula is set for Grand यह है Sports की News है जडेजा 5-4 डिस्ट्रॉइ और इंडिया चीजस मैडन टाइटल कुछ काम का नहीं है जो आपके News पेपर में नहीं आएगा राइट देखिए यह है यह है तो आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे और वीडियो को लाइक कर लिजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए एक कॉमेंट लीव कर दीजिए अगर किसने एंड तक देखा है तो एंड कोड है आपका स्रुईन क्या है एस एच आर आई एन तो आज की इस वीडियो में मिलते हैं कल थैंक यू है बनाइज डे